संतोशी माता वरत कथा एक बुर्या थी, उसके साथ बेटे थे, छे कमाने वाले थे जबकि एक निक कमा था, बुर्या चाहों बेटों की रसोई बनाती, भोजन कराती और उनसे जो कुछ जूठन बचती, वह सात्वें को दे देती, एक दिन वह पत्नी से बोला, देखो मेरी म मा को मुझ पर कितना प्रेम है, वह बोली, क्यों नहीं, सबका जूठा जो तुमको खिलाती है, वह बोला, ऐसा नहीं हो सकता है, मैं जब तक आँखों से न देख लूँ, मान नहीं सकता, बहु हंसकर बोली, देख लोगे तब तो मानोगे, कुछ दिन बाद त्योहार आया, घर में साथ प्रकार के भोजन और चूर में के लड़ू बने, वह जांचने को सिर दुखने का बहाना कर, पतला वस्त्र सिर पर ओड़े, रसोई घर में सो गया, वह कपड़े में से सब देखता रहा, छहों भाई भोजन करने आये, उसने देखा, माने उनके लिए सुन्दर आसन बिछा, नाना प्रकार की रसोई परोसी और आग्रह करके उन्हें जमाया, वह देखता रहा, छहों भोजन करके उठे, तब माने उनकी जूठी थालियों में से लड़ूं के टुकड़े उठा कर एक लड़ू बनाया, जूठन साफ कर बुढ़िया माने उसे पुकारा, बेटा, छहों भाई भोजन कर गए, अब तू ही बाकी है, उठ, तू कब खाएगा, वह कहने लगा, मा, मुझे भोजन नहीं करना, मैं अब परदेश जा रहा हूं, मा ने कहा, कल जाता हो, तो आज चला जा, वह बोला, हाँ, आज ही जा रहा हूं, यह कहकर वह घर से निकल चलते समय पतनी की याद आ गई, वह गौशाला में कंडे, उपले, थाप रही थी, वहां जाकर बोला, हम जावे परदेश आवेंगे कुछ काल, तुम रहियो संतोष से धर्म आपनो पाल, वह बोली, जाओ पिया आनंद से हमारों सोच हटाए, राम भरों से हम रहें मुझे दे, वह बोली, मेरे पास क्या है, यह गोबर भरा हाथ है, यह कहकर उसकी पीठ पर गोबर के हाथ की थाप मार दी, वह चल दिया, चलते चलते दूर देश पहुचा, वहां एक साहुकार की दुकान थी, वहां जाकर कहने लगा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो, सा साथ बजे से दस बजे तक नौकरी बजाने लगा, कुछ दिनों में दुकान का सारा लेन देन, हिसाब किताब, ग्राहकों को माल बेचना, सारा काम करने लगा, साहुकार के साथ आठ नौकर थे, वे सब चक्कर खाने लगे, यह तो बहुत होशियार बन गया, वहां एक लगा, भाई मुझे नौकरी पर रख लो, साहुकार को जरूरत थी, बोला, रह जा, लड़के ने पूछा, तंखा क्या दोगे, साहुकार ने कहा, काम देखकर दाम मिलेंगे, साहुकार की नौकरी मिली, वह सुबह साथ बजे से दस बजे तक नौकरी बजाने लगा, कुछ तो बहुत होशियार बन गया, इधर उसकी पतनी को सास ससुर दूख देने लगे, सारी ग्रहस्थी का काम कराके उसे लकडी लेने जंगल में भेजते, इस बीच घर के आटे से जो भूसी निकलती, उसकी रोटी बनाकर रखती जाती, और फूटे नारियल की नारेली में पा बहिनो, तुम किस देवता का व्रत करती हो, और उसके करने से क्या फल मिलता है, यदि तुम इस व्रत का विधान मुझे समझा कर कहोगे, तो मैं तुम्हारा बड़ा एहसान मानूंगी, तब उनमें से एक स्त्री बोली, सुनो, यह संतोशी माता का व्रत है, इसके करने से न भक्तिनिस्त्री बोली, सवा आने का गुडचना लेना, इच्छा हो, तो सवा पांच आने का लेना, या सवा रुपय का भी सहूलियत के अनुसार लाना, बिना परेशानी और श्रद्धा, वप्रेम से जितना भी बन पड़े, सवाया लेना, प्रत्येक शुक्रवार को निर ने रख कर कथा कहना, जब कार्य सिध्ध न हो, नियम का पालन करना, और कार्य सिध्ध हो जाने पर वरत का उद्यापन करना, तीन मास में माता फल पूरा करती है, यदि किसी के ग्रह खोटे भी हों, तो भी माता वर्ष भर में कार्य सिध्ध करती है, फल सिध्ध होने पर उ जेट, भाई बंधू के हों, न मिले तो रिष्टेदारों और पासपड़ो होसियों को बुलाना, उन्हें भोजन करा यथा शक्ति दक्षणा दे माता का नियम पूरा करना, उस दिन घर में खटाई न खाना, यह सुन बुढिया के लड़चके की बहु चल दी, रास्ते में ल मंदिर है, यह सुनकर माता के मंदिर में जाकर चरणों में लोटने लगी, दीन हो विनती करने लगी, मा, मैं निपट अज्यानी हूँ, व्रत के कुछ भी नियम नहीं जानती, मैं दुखी हूँ, हे माता, जगत जननी, मेरा दुख दूर कर, मैं तेरी शरण में हूँ, माता को दया आई, एक शुकरवार बीता कि दूसरे को उसके पती का पत्र आया, और तीसरे शुकरवार को उसका भेजा हुआ पैसा आ पहुँचा, यह देख जेट जिठानी मूह सिकोड़नने लगे, लड़के ताने देने लगे, काकी के पास पत्र आने लगे, रुपया आने ल मातेश्वरी के चरणों में गिर कर रोने लगी, मा मैंने तुमसे पैसा कब मांगा है, मुझे पैसे से क्या काम है, मुझे तो अपने सुहाग से काम है, मैं तो अपने स्वामी के दर्शन मांगती हूँ, तब माता ने प्रसन्न होकर कहा, जा बेटी, तेरा स्वामी आएगा यह सुनकर खुशी से बावली होकर घर में जा काम करने लगी अब संतोशी मा विचार करने लगी इस भोली पुत्री को मैंने कह तो दिया कि तेरा पती आएगा लेकिन कैसे वह तो इसे स्वपन में भी याद नहीं करता उसे याद दिलाने को मुझे ही जाना पड़ेगा इस तरह माता जी उस बुढ़िया के बेटे के पास जा स्वपन में प्रकट हो कहने लगी साहुकार के बेटे सो रहा है या जागता है वह कहने लगा माता सोता भी नहीं, जागता भी नहीं हुँ कहो क्या आग्या है? मा कहने लगी, तेरे घरबार कुछ है कि नहीं? वह बोला, मेरे पास सब कुछ है, मा बाप है, बहु है क्या कमी है? मा बोली, भोले पुत्र, तेरी बहु घोरकष्ट उठा रही है, तेरे मा बाप उसे परेशानी दे रहे हैं, वह तेरे लिए तरस तू उसकी सुध ले। वह बोला, हाँ माता जी, यह तो मालूम है, परंतु जाओं तो कैसे, परदेश की बात है, लेन देन का कोई हिसाब नहीं, कोई जाने का रास्ता नहीं आता, कैसे चला जाओं। मा कहने लगी, मेरी बात मान, सवेरे नहा धोकर संतोशी माता का नाम ले, घी का दीपक जला दंडवत कर दुकान पर जा बैठ, देखते देखते सारा लेन देन चुक जाएगा, जमा का माल बिक जाएगा, सांज होते होते धन का भारी ठैर लग जाएगा, अब बूरे की बात मान कर वह नहा धोकर संतोशी माता को दंडवत धी का दीपक जला दुका करने लगे, शाम तक धन का भारी ठहर लग गया, मन में माता का नाम ले चमतकार देख, प्रसन्न हो घर ले जाने के वास्ते गहना, कपड़ा सामान खरीदने लगा, यहां काम से निपट तुरंत घर को रवाना हुआ, उधर उसकी पतनी जंगल में लकडी लेने जाती है, कहती है, हे पुत्री, तेरा पती आ रहा है, अब तू ऐसा कर, लकडीयों के तीन बोज बना ले, एक नदी के किनारे रख और दूसरा मेरे मंदिर पर, वह तीसरा अपने सिर पर, तेरे पती को लकडीयों का गठर देख, मोह पैदा होगा, वह यहां रुकेगा, नाश्ता प नारियल के खेपडे में पानी दो, आज महमान कौन आया है, माता जी से बहुत अच्छा कहकर, वह प्रसन्न मन से लकडीयों के तीन गठर बनाई, एक नदी के किनारे पर और एक माता जी के मंदिर पर रखा, इतने में मुसाफिरा पहुँचा, सूखी लकडी देख, उसकी इच्छा उत्पन्न हुई, कि हम यही पर विश्राम करें, और भोजन बना कर खापी कर गाव जाएं, इसी तरह रुक कर भोजन बना, विश्राम करके गाव को गया, सबसे प्रेम से मिला, उसी समय सिर पर लकडी का गठर लिये, वह उतावली सी आती है, लकडीयों का भारी बोज आंगन में डाल कर जोर से तीन आवाज देती है, लो सासू जी, लकडीयों का गठर लो, भूसी की रोटी दो, आज महमान कौन आया है, यह सुनकर उसकी सास बाहर आकर अपने दिये हुए कश्टों को भुलाने है तु कहती है, बहु ऐसा क्यों कहती है, तेरा मालिक ही मा, यह कौन है, मा बोली, बेटा, यह तेरी बहु है, जबसे तु गया है, तबसे सारे गाव में भटकती फिरती है, घर का काम काज कुछ करती नहीं, चार पहर आकर खा जाती है, वह बोला, ठीक है मा, मैंने इसे भी देखा और तुम्हें भी, अब दूसरे घर की ताली दो उसमें रहूंगा, मा बोली, ठीक है, जैसी तेरी मर्जी, तब वह दूसरे मकान की तीसरी मंजिल का कमरा खोल, सारा सामान जमाया, एक दिन में राजा के महल जैसा ठाट बाट बन गया, अब क्या था, बहु सुख भोगने लगी, इतने में शुकरवार आया, वह बोला, ठी माता, मैंने कुछ अपराध किया है, मैंने तो भूल से लड़कों को पैसे दे दिये थे, मुझे क्षमा करो, मैं फिर तुम्हारा उद्यपन करूंगी, मा बोली, अब भूल मत करना, वह कहती है, अब भूल नहीं होगी, अब बतलाओ वे कैसे आवेंगे, मा बोली, जा पुत्री, तेरा पती तुझे रास्ते में आता मिलेगा, वह निकली, राह में पती आता मिला, वह पूछी, कहां गए थे, वह कहने लगा, इतना धन जो कमाया है उसका टैक्स राजा ने मांगा था, वह भरने गया था, वह प्रसन्न हो बोली, भला हुआ, अब घर को चलो, कुछ दिन बाद फिर शुक्रवार आया, वह बोली, मुझे फिर माता का उद्यापन करना है, पती ने कहा, करो, ब में खीर नहीं खानी, हमारा जी बिगड़ता है, कुछ खटाई खाने को दो, वह बोली, खटाई किसी को नहीं मिलेगी, आना हो तो आओ, वह ब्राह्मन के लड़के लाकर भोजन कराने लगी, यथा शक्ती दक्षणा की जगह एक-एक फल उन्हें दिया, संतोशी माता प्र आज क्यों न इसके घर चलू, यह विचार कर माता ने भयानक रूप बनाया, गुडचने से सना मुख, उपर सूंड के समान होट, उस पर मक्षियां भिन-भिन कर रही थी, देहली पर पैर रखते ही उसकी सांस चिल्लाई, देखो रे, कोई चुढ़ेल डाकिन चली आ रही ह लड़कों इसे भगाओ, नहीं तो किसी को खा जाएगी, लड़के भगाने लगे, चिल्ला कर खिड्की बंद करने लगे, बहु रोशंदान में से देख रही थी, प्रसन्नता से पगली बन चिल्लाने लगी, आज मेरी माता जी मेरे घर आई है, वह बच्चे को दूध पीन के नजर आने लगे, वह बोली, मा, मैं जिसका वरत करती हूँ, यह संतोशी माता है, सबने माता जी के चरण पकड़ लिये, और विनती कर कहने लगे, हे माता, हम मूर्ख हैं, अज्यानी हैं, तुम्हारे वरत की विधी हम नहीं जानते, वरत भंग कर हमने बड़ा अपराध किया है, जग माता, आप हमारा अपराध क्षमा करो, इस प्रकार माता प्रसन्न हुई, बहु को प्रसन्न हो जैसा फल दिया, वैसा माता सब को दे, जो पढ़े, उसका मनोरत पूर्ण हो, बोलो संतोशी माता की जय,